नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। झारखंड में हर साल 2000 युवाओं को रोजगार। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में हर वर्ष 2000 युवक एवं युवतियों को रोजगार से जोड़ने के लिए Jharkhand state livelihood promotion society और प्रज्ञा फाउंडेशन के बीच बुधवार को एमओयू किया गया। बता दें, जेएसएलपीएस की ओर से सीईओ नैसी सहाय और प्रज्ञा फाउंडेशन की ओर से तरुण शुक्ला ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए। प्रोजेक्ट भवन सभागार में आयोजित कार्यक्रम में ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन भी मौजूद थे। इस करार के तहत प्रज्ञा फाउंडेशन ग्रामीण क्षेत्रों में हर साल 2000 लोगों को कौशल प्रशिक्षण देकर उन्हें रोजगार से जोड़ने की पहल करेगा। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड से दक्षिण पश्चिम मानसून की 10 अक्टूबर के बाद विदाई संभव है। बता दें, झारखंड में अभी कोई महत्वपूर्ण समसामयिक स्थिति नहीं है। आने वाले 11 अक्टूबर तक झारखंड में मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। माह के दूसरे सप्ताह में पड़ोसी राज्य बिहार के बाद झारखंड से भी दक्षिण पश्चिम मानसून की विदाई हो सकती है। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि अभी देश के कुछ और हिस्सों से दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी के लिए अनुकूल वातावरण बना हुआ है। गुमला में साहिया दीदी से वसूले जा रहे पाँच पाँच हजार रुपये। सरकार गरीब परिवारों को बेहतर सुविधाएं मुहैया कराने के लिए कई योजनाएं चला रही है, लेकिन ये योजनाएं भ्रष्टाचार व लूट खसोट के आगे दम तोड़ रही है। बता दें, कर्मियों को चढ़ावा नहीं चढ़ाने पर जरूरतमंद लोग योजनाओं के लाभ से वंचित हो रहे हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बिशुनपुर में ऐसा ही मामला प्रकाश में आया है। यहाँ चिकित्सा पदाधिकारी आशुतोष कुमार सिंह व बीपीएम मुकेश मिश्रा की मनमानी चरम पर है। प्रखंड के अड़सठ राजस्व ग्राम में गठित ग्राम स्वास्थ्य समिति के खाते में सरकार द्वारा भेजी गई दस दस हजार रुपये की राशि में से उनचास सौ पंद्रह की राशि गलत तरीके से बीटीटी के माध्यम से वसूली दोनों अधिकारियों के निर्देश पर कराया गया। ग्राहक जनसंपर्क अभियान के तहत पचपन पॉइंट नौ चार करोड़ का ऋण दिया गया। राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति झारखंड के तत्वावधान में बैंक ऑफ इंडिया रांची अंचल की ओर से गुरुवार को धुरवा स्थित जगन्नाथ नगर क्लब में ग्राहक जनसंपर्क अभियान का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम का पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने उद्घाटन किया। इस दौरान रांची के कुल सत्रह सौ सत्रह ग्राहकों को कुल पचपन पॉइंट नौ चार करोड़ रुपए का ऋण दिया गया। इस कार्यक्रम में सभी पीएसबी, आरआरबी, सहकारिता बैंक, निजी क्षेत्र के बैंक, नाबार्ड शामिल थे।
आदिवासी संगठनों ने राजभवन के समीप दिया धरना। आदिवासी संगठनों ने गुरुवार को आदिवासियों के धार्मिक व सामाजिक जमीन को भूमाफियाओं से बचाने को लेकर राजभवन के समीप धरना दिया। इसमें केंद्रीय सरना समिति, राजीव पहाड़ा सरना प्रार्थना सभा भारत, आदिवासी छात्र संघ, बारह और इक्कीस पढ़ा तिलता, बाईस पढ़ा समिति बाजार सहित अन्य सामाजिक संगठनों ने हिस्सा लिया। वक्ताओं ने कहा कि सरकारी अधिकारियों की मिली भगत से रातू के तिलता में चार एकड़ उनतीस डिसमिल गैर मजरूआ भूमि, जिसमें आदिवासी आषाढ़ी पूजा सदियों से कर रहे हैं, वहां भूमाफिया कब्जा कर घेराबंदी कर रहे हैं। झारखंड में पोस्ट कोविड के 25 मरीजों में से 19 आईसीयू सपोर्ट पर। पोस्ट कोविड के मरीजों की संख्या में कमी नहीं आ रही है। बता दें, रिम्स में पोस्ट कोविड के अब भी 25 मरीज भर्ती हैं। इनमें से 19 मरीज आईसीयू सपोर्ट पर हैं। इन मरीजों में अधिकतर 20 से अधिक दिनों से भर्ती हैं। आईसीयू में भर्ती ज़्यादातर मरीजों को फेफड़े में समस्या है और सांस लेने में तकलीफ हो रही है। डॉक्टरों के अनुसार पोस्ट कोविड के लक्षण कोरोना से ठीक होने के चार महीने के अंदर ही आते हैं। राज्यपाल को भेंट किया कंपोजिट एलपीजी सिलेंडर। राज्यपाल रमेश बैस से गुरुवार को बिहार एवं झारखंड इंडियन ऑयल कंपनी के कार्यकारी निदेशक व प्रमुख विभास कुमार व अन्य अधिकारियों ने राजभवन में भेंट कर कंपोजिट सिलेंडर समर्पित किया। बता दें, राज्यपाल को इंडियन ऑयल के अधिकारियों ने अवगत कराया कि जल्द ही झारखंड एवं बिहार के लोगों के लिए यह कंपोजिट सिलेंडर सुलभ हो सकेगा। उनके द्वारा यह भी कहा गया कि इसका वजन पुराने परंपरागत सिलेंडर के अपेक्षाकृत कम है। भाजपा नेता जीतराम मुंडा का हत्या आरोपी मनोज गिरफ्तार। झारखंड के रांची में एसआईटी ने बीजेपी नेता जीतराम मुंडा की हत्या का खुलासा कर दिया है। बता दें, एसआईटी ने हत्या आरोपी को उस वक्त गिरफ्तार कर लिया जब वह छुपकर सिविल कोर्ट में सरेंडर करने पहुंचा था। आरोपी की पहचान मनोज मुंडा के रूप में हुई है। उसके कोर्ट आने की भनक लगते ही पुलिस ने उसे पकड़ने के लिए वहां जाल फैला दिया था। सिपाहियों को एमएसीपी लाभ नहीं देने पर डीजीपी तलब। Jharkhand High court ने राज्य सरकार के सिपाहियों को एमएसीपी देने का आदेश जारी करने का निर्देश डीजीपी को दिया है। आदेश जारी नहीं करने पर कोर्ट ने डीजीपी को अगली तिथि को अदालत में जाहिर होने का निर्देश दिया है। बता दें, अदालत में उपस्थित होकर डीजीपी को यह बताना होगा कि उन्होंने एमएसीपी देने का आदेश जारी क्यों नहीं किया। पुलिस मेंस एसोसिएशन की याचिका पर सुनवाई करते हुए अदालत ने यह निर्देश दिया है। झारखंड में एक बार फिर से कोरोना के मरीज बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में 27 नए केस मिले हैं, जो रांची से 13, पूर्वी सिंहभूम से 9, बोकारो से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक, देवघर से दो, खूंटी से एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 101 है। भारत में इक्कीस हज़ार चार सौ बासठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे है।
धनबाद जिला में चार चरणों में होगा पंचायत चुनाव। धनबाद जिले में चार चरणों में चुनाव होगा। बता दें जिला प्रशासन ने इसकी तैयारी कर ली है और चार चरणों में चुनाव कराना का प्रस्ताव आयोग को भेज दिया गया है। अब चुनाव की तिथि आयोग को तय करनी है। बता दें पहले चरण में जिले के उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में चुनाव का प्रस्ताव है। वहीं अंतिम चरण में गोविंदपुर और निरसा का चुनाव होगा। जानकारी के मुताबिक पहला चरण में टुंडी, पूर्वी टुंडी, तोपचांची, वहीं दूसरी चरण में बाघमारा और धनबाद, तीसरे चरण में बलियापुर, कलियासोत, ग्यारह कुंड, वहीं चौथा चरण में निरस और गोविंदपुर में चुनाव होंगे। जेपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर का एडमिट कार्ड जारी। जेपीएससी ने असिस्टेंट इंजीनियर भर्ती मुख्य परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी कर दिया है। बता दें असिस्टेंट इंजीनियर भर्ती मुख्य परीक्षा का प्रवेश पत्र जेपीएससी के वेबसाइट jpsc.gov.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। परीक्षा का आयोजन 22, 23 और 24 अक्टूबर को किया जाना है। परीक्षा ऑफलाइन होगी। नोटिस के अनुसार परीक्षा देने जा रहे अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र के साथ एक फोटो पहचान पत्र भी लेकर जाना होगा। जेपीएससी के भर्ती विज्ञापन के अनुसार इस परीक्षा के माध्यम से असिस्टेंट इंजीनियर के कुल 635 पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। सीएम हेमंत के आदेश के बाद झारखंड में उद्योगों की स्थापना में आई तेजी। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश के बाद नई औद्योगिक इकाइयों की स्थापना के साथ ही संचालन के लिए स्वीकृति प्रदान करने की प्रक्रिया तेज हो गई है। बता दें एक महीना के अंदर स्थापना की सहमति के लिए इकहत्तर से अधिक आवेदनों को मंजूरी दी गई। आपको बता दें कि पिछले दिनों मुख्यमंत्री ने सुधारात्मक कार्रवाई का निर्देश देते हुए कहा कि हमारी सरकार एमएसएमई और छोटे इकाइयों की स्थापना में आ रही अड़चनों को दूर करने के लिए प्रतिबद्ध है। झारखंड से छत्तीसगढ़ के लिए हटिया दुर्गा पूजा स्पेशल ट्रेन। पर्व त्योहारों को देखते हुए रेलवे ने यात्रियों की भीड़ को ध्यान में रखकर पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने की शुरुआत कर दी है। बता दें दशहरा और छठ में यात्रियों को ट्रेनों में सफर करने में परेशानी नहीं हो, इस दिशा में रेलवे की ओर से कदम उठाए जा रहे हैं। इसी के तहत गुरुवार से हटिया दुर्ग पूजा स्पेशल ट्रेन की शुरुआत की जा रही है। बता दें दशहरा व छठ को लेकर ट्रेनों में यात्रियों की भीड़ होती है, ऐसे में सफर के दौरान यात्रियों को परेशानी नहीं हो, इसे देखते हुए स्पेशल ट्रेन की शुरुआत कर दी गई है। बीजेपी की नई कार्यकारिणी में झारखंड के तीन पूर्व सीएम शामिल। भारतीय जनता पार्टी ने गुरुवार को नई राष्ट्रीय कार्य समिति की घोषणा की है। इसके तहत जहां झारखंड के तीन पूर्व मुख्यमंत्रियों को नई कार्यकारिणी में शामिल किया गया है, वहीं केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद से मुक्त कर राष्ट्रीय कार्य समिति में विशेष आमंत्रित सदस्य बनाया गया है। बता दें गुरुवार को भाजपा की ओर से जारी नई कार्यकारिणी सदस्यों में झारखंड के पूर्व सीएम रघुवर दास को दोबारा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री सह झारखंड के पूर्व सीएम अर्जुन मुंडा को पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जगह दी गई। वहीं प्रदेश भाजपा विधायक दल के नेता पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी को भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में शामिल किया गया है। सीएम hemant की ऑक्सीजन प्लांट उद्घाटन पर बीजेपी ने साधा निशाना। भाजपा विधायक व सांसद ने मुख्यमंत्री hemant सोरेन द्वारा ऑक्सीजन प्लांट के उद्घाटन कार्यक्रम का बहिष्कार किया है। पार्टी ने कहा कि पीएम केयर फंड से ऑक्सीजन प्लांट बनाए गए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सात अक्टूबर को उद्घाटन करने वाले थे, लेकिन मुख्यमंत्री ने जल्दबाजी में एक दिन पहले उद्घाटन कर दिया। बता दें, भाजपा के महामंत्री आदित्य साहू ने पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री सस्ती लोकप्रियता से बचे, जनता ने काम करने के लिए चुना है। राज्य के सत्ता पक्ष के नीति और नियत को फिर से उजागर करते हैं। साइबर अपराध की रोकथाम के लिए सीआईडी ने शुरू की तैयारी। राज्य में साइबर अपराध पर रोकथाम और कार्रवाई के लिए सीआईडी मुख्यालय सख्त है। बता दें, जल्द ही झारखंड में भी आम लोग अपनी शिकायत राष्ट्रीय स्तर पर जारी हेल्पलाइन नंबर पंद्रह बावन साठ पर दर्ज करा सकेंगे। बता दें, सीआईडी एडीजी प्रशांत सिंह ने इसके लिए सीआईडी एसपी कार्तिक एस को जिम्मेवारी सौंपी है। इसके बाद सीआईडी एसपी ने विभाग के तीन और रांची जिले के तीन पुलिसकर्मियों को मिलाकर टीम गठित कर ट्रेनिंग शुरू कराई है। कोडरमा के डंगरा पहाड़ से भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद। झारखंड के कोडरमा थाना क्षेत्र अंतर्गत डंगरा पहाड़ की तलहटी के पास पत्थर व झाड़ियों में छिपा कर रखे भारी मात्रा में विस्फोटक पदार्थ को पुलिस ने बरामद किया है। हालांकि मामले में किसी की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि विस्फोटक सामग्री को यहां किसने और किस उद्देश्य से रखा था। जानकारी के अनुसार एसपी कुमार गौरव को सूचना मिली थी कि डंगरा पहाड़ के समीप भारी मात्रा में विस्फोटक छिपाकर रखा गया है। काशी विश्वनाथ की तर्ज पर बनेगा बैद्यनाथ कॉरिडोर। काशी विश्वनाथ की तर्ज पर देवघर में भी बैद्यनाथ कॉरिडोर का निर्माण होगा। बता दें, दिल्ली में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के साथ पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार के सचिव अरविंद सिंह की बैठक में निर्णय लिया गया। बैठक में बैद्यनाथ कॉरिडोर को सैद्धांतिक मंजूरी दी गई। बता दें, एक साल में पर्यटन मंत्रालय की ओर से एजेंसी के माध्यम से बैद्यनाथ कॉरिडोर का डीपीआर तैयार कराया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑक्सीजन प्लांटों का किया ऑनलाइन उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को चतरा जिले में तीन ऑक्सीजन प्लांटों का ऑनलाइन उद्घाटन किया। बता दें, प्रधानमंत्री केयर फंड एवं केंद्र सरकार की दूसरी एजेंसियों के सीएसआर से अधिष्ठापित प्लांटों का उद्घाटन नरेंद्र मोदी उत्तराखंड के ऋषिकेश से कर रहे थे। बता दें, जिले में एक साथ तीन प्लांटों का उद्घाटन हुआ। इसमें सदर अस्पताल के अलावा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हंटरगंज एवं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र टंडवा में अधिष्ठापित प्लांट शामिल हैं।
बच्चों के नामांकन के सत्यापन में आधार व बैंक खाता अनिवार्य। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने झारखंड ई विद्यावाहिनी में शिक्षकों एवं छात्रों के आंकड़ों के सत्यापन में आधार अनिवार्य कर दिया है। राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमार पासी ने इसे लेकर आदेश भी जारी कर दिया है। बता दें, इससे आंकड़ों का फर्जीवाड़ा रुकेगा तथा वित्तीय अनियमितता पर अंकुश लगेगा। उन्होंने आंकड़ों के सत्यापन तथा अपडेट करने का भी कार्य शीघ्र पूरा करने के निर्देश सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षक को दिए हैं। झारखंड विधानसभा 31 अक्टूबर को झारखंड विधानसभा का नज़ारा कुछ बदला बदला सा होगा। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सीट पर शैडो सीएम नजर आएंगे। वहीं विधानसभा अध्यक्ष के आसन पर भी शैडो स्पीकर होंगे। बता दें, विधानसभा की कार्यवाही के दौरान एक दूसरे से राजनीतिक मुद्दों व मसलों पर उलझने वाले सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक महज दर्शक की भूमिका में होंगे। दरअसल झारखंड विधानसभा सचिवालय ने प्रयोग के तौर पर विश्वविद्यालयों और उससे संबद्ध महाविद्यालयों के छात्रों को नेताओं की जगह अवसर देने का फैसला किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ आप वीडियो को किस जिले से देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। Thank you.